इस वक्त बड़ी हलचल मचाने वाली खबरें निकल कर आ रही है सामने। एक तरफ इजराइल हमास के युद्ध में बाइडेन ने भी संदेशा भेजा है, तो वहीं दूसरी तरफ रूस के एयरपोर्ट पर मच गया हंगामा तब जब ये सुनने को मिला कि एक इजरायली प्लेन रूस पहुंचा है। जानेंगे उसके बाद फिलिस्तीन समर्थक भीड़ ने घेर कर क्या किया और किस तरीके से हंगामा मचा, जिसके बाद रूस से इजराइल को कहना पड़ा कि इस मैटर में जरा कूदो। जानेंगे क्या है मामला। तो वहीं दूसरी तरफ केरल से एक बड़ी ही चिंताजनक खबर निकल कर आ रही है। एक खबर नहीं बल्कि इस खबर के साथ कई सारी चीजें जुड़ी हुई हैं। जानेंगे केरल का जो सिचुएशन है वो सचमुच में चिंता क्यों दे रहा है। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त धमाल मचा है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। सबसे पहले बात करें केरल की, तो आपको बता दें इधर कुछ दिनों से ऐसे ऐसे घटनाक्रम हो रहे हैं दो तीन दिनों से, जो कि एकदम हैरान कर देने वाला है। केरल भारत का सबसे खूबसूरत राज्यों में से आता है और इस केरल में कई तरह के समुदाय के लोग रहते हैं और अब तक केरल बहुत अच्छे वैज्ञानिक, बहुत अच्छे लोगों को देने के लिए जाना जाता था। यहाँ से बहुत बड़े-बड़े लोग हुए हैं। पर यहाँ पर केरल के शशि थरूर, जो कि एक जाने माने नेता हैं भारतीय राजनीति में, इन्होंने एक ट्वीट किया और कहा कि मैं शॉक्ड हूँ कि जिस तरीके से यहाँ पर एक रिलीजियस गैदरिंग में केरला में ब्लास्ट होता है, मैं इसकी निंदा करता हूँ, लेकिन मुझे समझ में नहीं आ रहा है मेरा राज्य कैसी मानसिकता का शिकार हो रहा है जिसमें लोगों को मारना, तबाह करना इस तरह बढ़ा जा रहा है और ये बहुत बुरा है। मैं लोगों से ये कहता हूँ, सारे धर्म के लोगों से एक साथ आएं और एक साथ आकर इसका मुकाबला करें। अब शशि थरूर जो कि खुद केरल से आते हैं, उन्होंने इतनी बड़ी बात क्यों कही? आपको बता दें, इससे पहले भी शशि थरूर ने एक बयान दिया था और इस बयान में शशि थरूर ने ये कहा था कि 7 अक्टूबर को हमास ने जो किया वो हमास का आतंकी हमला था और इसके बाद शशि थरूर को आगे फिलिस्तीन समर्थक जो भी रैलियां हो रही थी, प्रोटेस्ट हो रहे थे, उनमें बुलाया नहीं जाने लगा। तो शशि थरूर आगे जो फिलिस्तीन समर्थक रैलियां हुई उसमें नहीं पहुंचे, उन्हें बुलाया ही नहीं गया क्योंकि उनकी सोच को अपने नज़रिए से फिलिस्तीन समर्थकों ने देखा। पर इसके बाद क्या होता है, फिलिस्तीन समर्थकों की रैली अपनी जगह होती है और एक रिलीजियस प्रोग्राम चल रहा था, क्रिश्चियन लोगों का ये प्रोग्राम था और इस प्रोग्राम में करीब 2000 लोग शामिल थे। ये एक धर्म सभा थी। धर्म सभा जिसका नाम था यहोवा के विटनेस, यहोवा के साक्षी। और इसमें अचानक से अभी पाँच मिनट हुए ही होंगे कि बम के धमाके होने शुरू हो गए। एक धमाके के बाद दो, दो धमाके के बाद तीन, कहा जाता है कि करीब चार से पाँच धमाके हुए और यहाँ पे बीस लोग घायल हो गए। तीन लोगों की मौत बताई जा रही है। स्क्रीन पर आप आर्टिकल देख सकते हैं। ये भयावह घटना हुई और इस भयावह घटना के बाद सबसे बड़ी चीज क्या हुई कि एक शख्स ने सरेंडर करा और जिस शख्स ने सरेंडर करा वो भी यहोवा के विटनेस समूह का सदस्य था और इसने कहा कि ये हमने किया है। डोमिनिक मार्टिन, इन्होंने कहा कि ये सारा कुछ हमने किया है। ये खुद भी क्रिश्चियन है, यहोवा का सदस्य भी है और इसका कहना है कि चूंकि मुझे ये अच्छा नहीं लग रहा था, मुझे समझ में नहीं आ रहा था, मुझे पसंद नहीं आया जो कुछ भी यहाँ हो रहा था, जो ये बता रहे थे, इनके सिद्धांत वगैरह, इसीलिए मैंने ये विस्फोट किया। अब ये एक बड़ी अजीब बात हो गई। आप किसी चीज़ से असहमत हैं तो आप दूसरे को निशाना बना लें, ये तो दर्शा रहा है कि आप धीरे-धीरे उस मानसिकता में जा रहे हैं जहां अपनी बात नहीं पूरा होने पर आप दूसरों को नुकसान कर देंगे। तो शशि थरूर इसी सोच के बारे में बात कर रहे थे। आपको बता दें, फिर चर्चा हुई उस फिलिस्तीनी रैली की जो शशि थरूर के बगैर हुई, और जब बगैर हुई तो ये देखा गया कि यहाँ पर एक बड़ा इंटरेस्टिंग चीज़ हुआ। हमास के नेता को देखा गया कि ये ऑनलाइन आकर यहाँ पर इसने भाषण दिया। इस बात को नेओर गिलोन, जो कि इजराइल के राजदूत हैं, उन्होंने भी इस बात को उठाया और कहा कि देखो यहाँ पर ये देखने को मिल रहा है, ये तो देखकर मैं भी आश्चर्यचकित हो गया। अब हमास के लीडर को ऑनलाइन ही सही, वर्चुअली ही सही बुलाया गया होगा, तभी वो यहाँ स्पीच देने के लिए आया, पर इसने यहाँ पर स्पीच दी। ये सारी चीज़ें इस वक्त केरल के अंदर देखने को मिल रही है। सरकार अब यहाँ इन्वेस्टिगेशन की टीम भेज चुकी है, एनआईए की टीम भेज चुकी है, तो बहुत सारे ऐसे रिजल्ट हैं जो धीरे-धीरे निकल कर आएंगे। पर हाँ, केरल को देखते हुए थोड़ी चिंता जरूर हो रही है। स्क्रीन पर आप देख रहे हैं एक शख्स बीच में खड़ा है, हालांकि इसकी क्लियर फोटो नहीं आई है और ये वीडियो मैं यहाँ नहीं दिखा सकती, पर हाँ इस वीडियो में हो क्या रहा है, बीच में एक शख्स है, ढेर सारी भीड़ घेरे हुए है इसे और कह रही है इसका पासपोर्ट देखो, इसका फ़ोन देखो, ये यहूदी है क्या। अब ये हो क्या रहा है, ये हो रहा है दागिस्तान में। ये कहाँ पे है? रूस का एयरपोर्ट। रूस के एयरपोर्ट में एक प्लेन उतरता है और अफवाह फैल जाती है कि ये जो प्लेन है ये प्लेन इजराइल से आया है और इसमें यहूदी सवार हैं। बस इतना सुनने को है कि बहुत बड़ी भीड़ इस प्लेन को घेर लेती है। और आपको बता दें, प्लेन को घेरने के बाद हर एक को चेक किया जा रहा है कि इसमें यहूदी है कि नहीं है। अब ये जो पूरी भीड़ थी, ये भीड़ यहूदियों के साथ क्या करती वो तो पता नहीं संजोग से यहूदी नहीं मिले। और हो कहाँ पर रहा है? ये हो रहा है रूस के अंदर। लोग अल्लाहू अकबर का नारा लगाते हुए ये कर रहे थे। रूस के दागिस्तान प्रांत के माखचकाला शहर में, जहां इजराइल से फ्लाइट आने की अफवाह फैलने के बाद एयरपोर्ट पर भीड़ ने तूफान मचा दिया। रूसी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक रूस के दागिस्तान प्रांत के माखचकाला शहर में रविवार को एक भीड़ ने हवाई अड्डे पर यह अफवाह फैलने के बाद धावा बोल दिया कि इजराइल से एक फ्लाइट आ रही है। इनका कहना था कि फ्लाइट लेकर जो आए हैं उन्हें वापस इजराइल भेज दो, उन्हें यहाँ रहने की जगह नहीं देनी चाहिए। खैर, अब इजराइल हमास के युद्ध में हो क्या रहा है तो आपको बता दें, स्क्रीन पर एक आर्टिकल देख सकते हैं। बाइडेन ने ये कहा है कि इजराइल अगर एक्शन ले रहा है तो उसे हमास और गाजा में अंतर समझना होगा कि गाजा के आम सिविलियन को कोई नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए। और कहा जा रहा है, मार्केट वॉच की ये रिपोर्ट देख सकते हैं, जिसमें कहा जा रहा है कि दो मील अंदर गाजा पट्टी में घुस चुका है इजराइल। और इन सब के बीच ईरान ने भी एक संदेशा दिया है। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, ईरान ने वार्निंग दी है, चेतावनी दी है, जिसमें कहा है कि अगर इसी तरीके से एक्शन होता रहा तो फिर इसका मतलब है कि और भी देश इसमें कूदेंगे। अब जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो मार्केट पे क्या असर पड़ रहा है, तो चूंकि इजराइल ने काफ़ी धीरे धीरे से ये ऑपरेशन शुरू किया है, एकदम से नहीं किया है, जिसकी वजह से मार्केट में अभी तो थोड़ी स्थिरता देखने को मिल रही है। स्क्रीन पर आप आर्टिकल देख सकते हैं, लेकिन ये स्थिरता कब तक रहेगी ये आने वाले समय में पता चलेगा। वैसे इस क्षेत्र के लिए कई ह्यूमैनिटेरियन एड, कई मानवीय सहायताएं लगातार दी जा रही है। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।